हेलो फ्रेंड्स मैं निपिका कोलते आप सबका अपने मेट्स लेर्णिंग चैनल में स्वागत करती हूँ आज का हमारा टॉपिक है नाइन का टेबल 99 था तो चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले 9 का डेबल हम देखेंगे यहां पर आपको 910,920 यहां लिखा हुआ है अंसर हमें देने बाकी है तो चलो हम सबसे पहले अंसर कैसे निखाले है वो सिखेंगे तो सबसे पहले क्या करना होगा आपको यहां पर दो क्रियाय करनी है तो आपको यहां से 1, 2 लेके 10 तक की जो नंबर दिये है उसमें से first step हमें minus 1 करना है और left side पे लिखना है तो 1 में से 1 अगर हम subtract करेंगे तो यहां पे होगा 0, 2 minus 1, 1, 3 minus 1, 2, 4 minus 1, 5, sorry 3, 5 minus 1, 4, 6 minus 1, 5 ऐसे हम last तक लिख देंगे और दूसरा step होगा तो यहां पे हमारे जो 1, 2, 10 तक के नंबर है उसे हम सपोस मान लेते हैं x तो x के अंदर हम कौन सी संख्या add करेंगे तो हमारा last number है 10 वो हमें मिलेगा वो हमें लिखना है तो 1 के अंदर हम 9 add करेंगे तो हमारा यहां पे हो जाएगा 10 वैसे 2 के अंदर हम 8 add करेंगे तो 10 होगा 3 के अंदर 7, 4 के अंदर 6, 5 के अंदर 5, 6 के अंदर 4, 7 के अंदर 3, 8 के अंदर 2, 9 के अंदर 1 और 10 के अंदर हम 0 add करेंगे तो हमें 10 निल जाएगा तो यहां पर हमने दो condition apply की है तो सबसे पहले हमने यहां पर जो हमारा 1 to 10 नमबर है उसमें से minus 1 किया था और जो नमबर है उसके अंदर हमने ऐसी संख्या एड़ की तो जिससे हमारा total 10 आ सके तो यह हो गया हमारा 9 का टेबल 9 1s are 9, 9 2s are 18, 9 3s are 27, 9 4s are 36, 9 5s are 45, 9 6s are 54, 9 7s are 63, 9 8s are 72, 9 9s are 81 and 9 10s are 19 सेम ऐसे ही हम अब 11 to 20 का टेबल देखेंगे वहां हमने 1 to 10 में minus 1 किया था तो अब यहां पर हम minus 2 करेंगे तो 11 मेंसे 2 minus करेंगे तो यहांपे हो जाएगा 9 12 मेंसे 2 minus करेंगे तो हो जाएगा 10 13 मेंसे 2 by 1 मैंस करेंगे तो 11, फिर होगा 12, फिर होगा यहां फिर 13, 14, 15, 16, 17 और 18 और हमारा second step होगा, दी गई संख्या में हम कौन सा number add करेंगे तो हमें 20 मिलेगा, तो 11 में हम add करेंगे 9, तो हमें 20 मिलेगा, वैसे ही यहापे 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and 0. यह हो गया हमारा 11 to 20 का table, वैसे ही हम 21 to 30 करेंगे, तो जैसे हमने वहाँ minus 2 किया था, यहाँ पे हम minus 3 करेंगे, तो 21 में से minus 3 होगा, इतना हो जाएगा? 18, 22 में से 3 माइनस करेंगे, तो हो जाएगा 19, यहाँ पे 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 and 27. और second step होगा, जो 21 to 30 जो नमबर है उसे हम X ले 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 थे, तो X में हम कौन सी संख्या एड करेंगे, तो हमें answer 30 मिलेगा, तो 21 में हम 9 एड करेंगे, तो हमें 30 मिलेगा, वैसे 22 में हम 8 एड करेंगे, तो हमें 30 मिलेगा, 23 में 7, या तो फिर उल्टी सीरीज हम लिग देंगे. यह होगा हमारा 11 to 30 का टेबल, तो हम अब random ले कोई नमबर लेते हैं, और हम हमारा टेबल देखते हैं, तो यहाँ पर 46 है, तो 46 यानि 41 to 50 की सीरीज, यानि कि हमें यहाँ पर 50 है, इसलिए हम यहाँ पर minus 5 करेंगे, तो 41 में से अगर हम 5 minus करेंगे, तो यहाँ पर होगा 41, और 46 में हम कितना add करेंगे, तो 50 होगा, तो 4, तो हमारा answer होगया, 4, 1, 4, वैसे ही 9 into 58 है, तो 58 का पर होता है, तो 51 to 60 के बीच में, तो यहाँ पर हम 60 है, इसलिए यहाँ पर minus 6 करेंगे, तो 58 में से 6 minus होगा, तो होगा यहाँ पर 52, और 58 में हम कितना add करेंगे, तो 60 होगा, तो हम यहाँ पर लिख देंगे 2, वैसे 9 into 65 तो यहाँ से 7 minus होगा, तो 65 minus 7 is equal to 58, और 65 में हम 5 add करेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा 70, यहाँ पर 79 है, 79 यानि 71 to 80 के between होगा, तो 80 है तो यहाँ पर हम 8 minus करेंगे, तो 71 minus 8 is equal to 71, और 71 में हम 1 करेंगे, तो 80 होगा, इसलिए हमारे यहाँ पर 7, 1, 1, 9 into 9 करना है, तो यहाँ पर 99 है, अभी तब तो सिफ यहाँ पर 2 डिजित हो थे तो यहाँ पर 91 to 100 है, 100 है, इसलिए हम 99 में से 10 minus करेंगे, तो 99 minus 10 is equal to 89, और 99 में हम 1 प्लस करेंगे, तो यहाँ पर 100 होगा, इसलिए हम यहाँ पर माइनस करेंगे तो 86 और यहाँ पर unit place होगा 4 यहाँ पर 83 है यानि कि हम 9 माइनस करेंगे तो 83 माइनस 9 is equal to 74 और 83 में हम 7 add करेंगे तो 90 होगा इसलिए होगा हमारा answer तो अब आपको यहाँ से पता चल गया होगा तो असन इसे हम 9 का multiply किसी भी संख्या के साथ कर सकते हैं गर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे like कीजिए, share कीजिए और नीचे subscribe बटन पर क्लिक कीजिए और साथी में bell icon पर क्लिक कीजिए जिससे आपको हमारे नए वीडियो के notification मिलते रहेंगे धन्यावाद